हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू माई चानल खेल कबट्टी तेईस फर्वरी की रात कबट्टी के मैट पर हुआ सेमी फिनाले टू राउंड जिसमें खेला मैच्च दबंग दिल्ली और बैंगलरू बुल्स ने और जीत हुई दबंग दिल्ली की तो कॉंग्रैचुलेशन्स तू अल दबंग दिल्ली फैन्स कि आपके टीम यहां पर जीत चुकी है पूरे पाँच पॉइंट के साथ तो चलिए देख लेते हैं इस मैच के कुछ हाइलाइट्स In the first half of the match, Dabang Dhillie scored total 0.16, rate 0.7, tackle 0.6, all-out points 2, and extra 0.1. And Bengaluru Bulls scored total 0.17, rate 0.11, tackle 0.5, and extra 0.1. Whereas, in the second half, Dabang Dhillie scored total 0.24, rate 0.16, tackle 0.5, all-out points 2, and extra 0.1. And Bengaluru Bulls scored total 0.18, rate 0.13, tackle 0.4, and extra 0.1. Coming to the rates record, Dabang Dhillie ने यहाँ पर 2 super rates की, दोनो ही टीम्स के पास 41 total rates ती, जिसमें Dabang Dhillie की successful रही 80. और Bengaluru Bulls की successful rate 20. Longest successful rate, Dabang Dhillie की थी 5, और Bengaluru Bulls की 7. Let's have a look to the tackle records. दोनो ही टीम्स ने एक एक super tackle किया. Dabang Dhillie के पास total tackles 26 थे, जिसमें successful 10 रहेते, और Bengaluru Bulls के पास total tackles 29 थे, जिसमें successful 8 रहेते. आईए अब देख लेते हैं इस मैच के top performers. सबसे पहले बात करें, Dabang Dhillie की तो टॉप रेडर यहां पर रहेते, नवीन कुमार, जिनके rate attempts थे 21 और rate points थे 14. टॉप डिफेंडर है, संदीब नर्वाल, जिनके tackle attempts थे 5 और tackle points थे 3. इसके बाद अगर हम Bengaluru Bulls की बात करें, तो यहां पर टॉप रेडर रहेते, पवन्स हरावत, जिनके tackle attempts थे 23 और tackle points थे 18. और टॉप डिफेंडर यहां पर रहे, सौरब नंदल, जिनके tackle attempts थे 8 और tackle points थे 4. इस match में हमें पवन्स हरावत की अच्छी performance देखने के लिए मिली, लेकिन उनके team की तरफ से उतना अच्छा support हमें देखने के लिए नहीं मिला, जिसकी वज़े से Bengaluru Bulls ही मैच हार गई, और Bengaluru Bulls से score किये सिर्फ 35 points, तो भई दबंग दिली ने स्कोर किये 40 points और दबंग दिली के हर एक Raider और Defender ने अच्छा perform भी किया, अब 25 फेबरी की रात में दबंग दिली हमें खेलते वे दिखी कि पटना Pirates के साथ और वो होगा final round, तो आप सबको क्या लगता है कि इन दोनों टीमस में से कौन सीटी इस बार की ट्रॉफी अपने गुविन ले कर जाएगी, Please let me know in comment section. Also please like this video and subscribe my channel to stay connected and updated.